कि हमारे गार्डन में काफी सारे प्लायटी हैं काफी फ्लावरिंग प्लांट्स में कुछ वेज़िटेबल हैं कुछ हब्ढ़ हैं अब भूती मेंटेनंस फ्री गार्डन है हमारा जैसे हम बत्वाण की प्राथना करके शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा हमारे तुलसी प्लांट्स आप देख सकते हैं यह तुलसी है उसका कहते है होली बैजिल बैजिल इतालियन कुईजीन में काफी यूज किया जाता है आप में देखा होगा पीज्जा पास्ता पेस्το यह बैजिल उसका मेन इंग्रिडियंट होता है तो आपको जैसे पता होगा हमारी पूजा और आईुर्वेधा में दूलसी का काफी मेहत हो है आपको पास है राम त अभी अब जा नीचर रहे सब्हां नहीं पूरी फिरेंगा अब ह प्रश प्लांट केंश्या अची तरह जाएगा उसको तुलस्ण भासर करेंगे तो तुलसी भूम पिल जायेगा तो जैसे हमने आपको अभी तुलसी का प्लांट दिखाया, वैसे ही हमारा दूसरा इंडोर प्लांट, अरे मैं बताना भूल गया, तुलसी ब्रिटिश वेदर में आप भार में रख सकते, बिंदावन होता है, उसमें आप नहीं प्लांट कर सकते, आपको उसको घर में रखना होता है, क्योंकि काफी ठंड पड़ जाती है, स्नो होता है कभी कबार, तो इस वज़े से उसको हम इंडोर रखते हैं, आपने देखा, वहाँ पर हमने रखी हुई है, तुलसी, तो तुलसी अगर आप उसकी अच्छी दरह करेंगे, तो आपको पूरे 12 मॉंस उसके हरे-हरे लीव्स आपको दिखाई देंगे, वह बढ़ता रहेगा, तो आपको उसको थोड़ा ट्रिमिंग, उसको थोड़ा कट करके उसको फैला सकते हैं, उसको प्रोपोगेटिंग कहते हैं, गाड़नी लैंगविज में, तो अब तुलसी के बाद हम चलते हैं, दूसरे इंडोर प अब आपकी स्कीन को लगा सकते हैं, काफी सूधिंग होता है, अब देख सकते हैं, ये दो लीव्स पूरी दर बढ़ चुके हैं, या आप इसको अगर कट करेंगे, तो इसको इंदर आपको जो पल्प मिलेगा, वो आपकी स्कीन के लिए काफी सेहत मन्द है, आप इसका इसका भी काफी मेडिसिनल यूज है, तो आप आपकी घर लगाएं, आप यूज करें, आप जितने इसकी लीव्स निकालेंगे, उतनी और लीव्स आएंगे, आप देख सकते हैं, यहाँ पर और लीव्स आ रही हैं, फ्रेश लीव्स बढ़ रही हैं, यहाँ पर दोस्तों, मैं आपको अब दिखाना चाहूँगा हमारे गार्डन का सबसे इंपोर्टन्ट और खूबसूरत पोदा, इसका नाम है लैवेंडर, आप देख सकते हैं, मेरे पीछे लैवेंडर का प्रांट है, पोदा है, आप इसको अगर मस्दीक से देखेंगे, काइब जो काफी छोटे छोटे फूल हैं और यह हुनीबीस का प्लांट है, इसका छोटे फूल होते है इसमें काफी सारा Nectar होता है जो हीजो अट्रैक करता है , मैं फिरसे गॉनीबीस के बारेमे आपको बता हो भाता हो व किवके थेज झाहीब कादने आते हैं तो आपका हनी बीज ऐते हैं इस लोग से दूसरे पूदे में जाते हैं आप है आप कफी हनी बीज को अट्रैक करता है लैंडर प्लांन अगर वग वो अपको फोर में ज़रूर जाहिं तोिछ जतने हंपा cents क्फ्लावर्स में और अपना अपना गार्डन हो लिए देखा हैं काफ़ी गार्डन्स में आप अपने देखा होगा अपने क्या नेट्स व पदा नहीं क्या क्या लोग इंसेक्ट रिपेलंट मारते हैं वो बहुत गलत है आपका गार्डन कभी नहीं खेल उठेगा इसलिए मैंने कोई एक online पड़ा था report कि honeybees दीरे-दीरे कम होते जा रहे हैं तो ऐसे plants आप लगाएं, honeybees और आएंगी आपका garden और खिल उठेगा तो यह अब देख सकते हैं, हमारे पास 6 पौदे हैं lavender के थोड़ी थोड़ी डिस्टंस पर लगाएं हो और आप देख सकते हैं एक है दूसरा यहां पर है और थिस्सा हि memang है यह इक और पीचह है तो देख सतने हैं, पूरी गार्डन में हमारी बीज इंती रहती हैं, बटरफल आपी रहती हैं, जैसे मैंने बताया आपको बहुत इंपोर्टन है आप ऐसे प्लांट्स लगाएं जो अपनी बीस को अट्रैक हैं, और आप देखेंगे किसी नर्सरी में जाएंगे, प्लांट मैं आपको दिखेगा, वहाँ पे लेबल पे लिखा होता है, अट्रैक पीस, जरूर ऐसे पौदे ले, यह भी पेरेनियल है, अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके लीव्स सूखते जा रहे हैं, इसके फ्लावर सूखते जा रहे हैं, क्योंकि इनका नेक्टर खतम हो है, और हनीबीज आपको कुछ नुकसान नहीं देंगी, एक और अच्छी चीज लावेंडर के पर में आपको बता हूँ, तो जैसे यह प्लाण्ट सूख जाते हैं, इसके अगर आप फ्लावर्स हैं, इसको आप यह पूरी जारा सूख जाएगा, अगर इसको आप ऐसे हाथ में मलेंगे, तो आपको अच्छा फ्रेश लावेंडर स्मेल आएगा, कोई फ्रेग्रंसी, कोई आर्टिविशल फ्रेग्रंस, पर्फ्यूम लाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको छोटी सी मसलिन क्लॉथ की बैग में डालके आपके कबड में रखें, आपके ड्राइंग जरूर पढ़ता हूँ, और आपको मैं पक्का इसका रिपलाई दूँगा, तो दोस्तों हम पहुंच चुके हमारे गार्डन के एंड तक, एंड का मतलब बाउंडरी लाइन तक, वीडियो में और सारे प्लांट्स में आपको बताऊंगा, लेकिन एक बहुत ही खुबसूरत प्लांट में आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसका नाम है, बोटैनिकल नाम है, अकांथस मॉलिस, वैसे इसको कहा जाता है, ओइस्टर प्लांट या बेर्स ब्रीचिस, यह बहुत ही खुबसूरत प्लांट है, उसी टाइम काफी डेंजर भी हो सकता है, क्यों मैं आपको तो यह है अकांथस मॉलिस प्लांट, आप देख सकते हैं, सबसे पहले लीव में आपो दिखाऊंगा, काफी बड़ी-बड़ी लीव होती हैं इसकी, और फिर आप देख सकते हैं, इसके स्टेम्स जाती हैं उपर तक, काफी खुबसूरत फूल होते हैं, इसका आप देख सक यह काफी प्रोटेक्टेड होता है, अगर बारिश भी आती है, पानी गिरके नीचे जला जाता है, तो नेचर ने ऐसी चीजे बनाई हैं, यह आपको दिखाई देगी, ज्यादातर मेडिटेरिनियन कंट्री, जैसे पी पॉर्टूगल, नौट अफ्रीका, यह ऐसे कंट्री में फिर से नई वीज आएंगी, नए फ्लावर्स आएंगे, तो इनका साइकल, पेरिनियल साइकल चलता रहेगा, तो आएए दिखाते हैं हम हमको फुस्चिया प्लाट, तो फुस्चिया इसके बारे में था जाता है, यह सबसे पहले कैरिबियन आइलेंड जैसे हुआ वेस क्योंकि दिखने में बहुत खुबसूरत है, तो आप उस प्लांट को लेके आए यूरोप में और वहां से एक पूरी वर्ल्ड में फैला, तो अब देख सकते हैं, यह भी हार्डी, इसको कहता है हार्डी फुस्चिया, हमारे पास यह दो है, तो यह देख सकते हैं, आप क्लोजली तो आपको दगेगा कि कोई लेडी, किसी लेडी ने और उच्छा सकते हैं, इसको फ्लावर है, यह उसके बहार की पेटल्स हैं, और अंदर बहुत ही खुबसूरत पर्फुल कलर की पेटल्स अंदर होती है, इसका कोई मेडिसनल यूज नहीं है, इस और्नमेंटल प्लान जैसा होता है, तो दोस्तों, मैं आपको अब दिखाना चाहूंगा बहुत ही कॉमन और खुबसूरत पौदा, मारी गोल्ड, जिसको मराथी में हम जेंडू कहते हैं, तो यह रहा आप देख सकते हैं, जेंडू का प्लान, यह हमारे पास काफी सारे हैं, और इसको बहुत सारे फूल आते हैं, इक अच्छे, येलो कलर के, इसकी दूसरी वराइटी भी आप देख सकते हैं, तो इसका हमारी पूजा में बहुत अच्छा इसका महत्पो होता है जितने आप इनके फूल कट करेंगे उतनी तेजी से और नए फूल आएंगे तो यह इंडोर प्लांट है वैसे यह अभी थोड़ा ब्रिटिश समर है तो इसलिए हमने इसको बहर रखा हुआ है जैसे ही अभी ठंड पढ़ जाएगी तो हम इसको अंदर मूव करेंगे तो यह पूरी साल फूल दिता रहेगा आपको यह अन्यूल प्लांट होता है अन्यूल का मतलब है यह साल में एक बार खिलता है और पूरी तरह मर जाता है तो इसको आप अपको फिर से इसको नए प्ला प्लांट है तो यह काफी खिलेगा एक-दो हफ्तों में और यह पूरा खिला हुआ है हमारे पास ऐसे हैं साथ यह आठ पूल हम पूजा में इस्तमाल करते हैं काफी अच्छे दिखते हैं और अगें यह बीज को बहुत अट्रैक करते हैं बीज आती है इसलिए इतने खिले ह हैं हमारे प्लांट क्योंकि आप बीज को ना रोके अगर आपने कुछ भी गार्डन में अगर लगा रखा है जल्दी से उसे हटा दें बीज को वेलकम करें आपकी गार्डन में तो आपका गार्डन और खिल उठेगा तो यह था हमारे गार्डन का टूमीद है आपको अच् लेकिन गार्डनिंग का काफी बेनिफिट्स हैं आप गार्डनिंग करें कुछ भी आप गार्डन में समय बिताएं आपका ब्लड प्रेशर है तो आपको इसमें थोड़ी रहत मिलेगी प्लस एक सुपून मिलता है आप पैड़ पॉदों के साथ थोड़ा समय गुजारने मे प्लस ऑक्सीजन मिलती है फ्रेश ऑक्सीजन आपको मिलती रहेगी हमेशा के लिए तो दोस्तों ये था हमारा गार्डन मैंने कुछ सिलेक्टेट पोधें आपको दिखाए आपको कैसे लगे हमें प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो अच अच्छा लगा तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए